दोस्तों, Xiaomi ने Mi notebook twenty twenty one series के laptops india में लॉन्च किए हैं, Mi notebook ultra और Mi notebook Pro। ये है Mi notebook Ultra। इसमें Intel Core i five eleventh generation processor का उपयोग किया गया है। ये इंटीग्रेटेड जी पी यू के साथ में आता है और इसकी यूनिक चीज़ ये है कि ये Mi True Life Plus display के साथ में आता है, जो कि पंद्रह पॉइंट छह इंचेस का डिस्प्ले है, थ्री पॉइंट टू के रेजोल्यूशन के साथ में आता है और ये ninety hertz refresh rate support करता है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग laptop है और इसका जो प्राइसिंग है ये शुरू होता है fifty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees से। इस वीडियो में मैं आपको इस laptop के परफॉर्मेंस के बारे में बताने वाला हूँ और इसे किसे ख़रीदना चाहिए, देखते रहिए। चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है। बॉक्स के अंदर आपको ये laptop मिलने वाला है। ये है Mi notebook ultra. ये power cord, sixty five watt adapter जो कि काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का है और ये टाइप सी कनेक्टर के साथ में आता है। बॉक्स में ये यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। तो ये है Mi notebook ultra. इसका वज़न है वन पॉइंट सेवन के जीज़ और ये seventeen point nine M M thick है। ये notebook काफ़ी इम्प्रेसिव दिखता है। लस्ट्रस ग्रे कलर वेरिएंट है। इस पर aluminium six series alloy material का उपयोग किया गया है। सैंड ब्लास्टेड और एनोडाइज्ड है। जो लुक एंड फील है बहुत ही बढ़िया है। इनफैक्ट इस laptop को, इसका जो बिल्ड और फिनिशिंग है, इसे आप एप्पल मैकबुक के साथ में कंपैरिजन कर सकते हैं, इतना बढ़िया क्वालिटी है। इसे मॉडर्न लुक दिया हुआ है, मिनिमल यूनिबॉडी डिज़ाइन है। ऊपर से ये जो laptop है ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पर Xiaomi का ब्रांडिंग दिया हुआ है जो कि काफ़ी एलिगेंट लग रहा है। और नीचे से ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। नीचे कूलिंग वेंट्स दिया हुआ है और रबर पैडिंग भी दिया हुआ है ताकि अच्छा ग्रिप आपको मिले। यहाँ पर स्पीकर आउट वेंट दिया हुआ है और दूसरा वेंट यहाँ पर है, तो स्पीकर्स नीचे की तरफ है। वैसे laptop का ये जो भाग है यहाँ पर भी कूलिंग वेंट्स दिया हुआ है। इसमें डुअल हीट पाइप्स और फ़ैन दिया हुआ है कूलिंग के लिए। ये लीजिए, ये जो laptop है इसे मैं खोलता हूँ। आप आसानी से एक हाथ से जो लिड है इसे खोल पाएंगे, ये देखिए। और जो हिंज मैकेनिज़्म है ये भी काफ़ी स्मूथ है और ये जो लिड है इसे आप किसी भी एंगल पर अच्छी तरीके से रेस्ट कर पाएंगे। वैसे अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो जो laptop है इसका जो लिड है ये मैक्सिमम इतना तक बेंड होता है। लेफ्ट हैंड साइड पर टाइप सी पोर्ट्स दिया हुआ है, दो टाइप सी पोर्ट्स है, थंडरबोल्ट फोर सपोर्ट करता है और ये पीडी चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। वैसे टाइप सी पोर्ट है, इसका उपयोग करके आप इस laptop को चार्ज कर पाएंगे। H D M I port है, यू एस बी पोर्ट है और राइट हैंड साइड पर यू एस बी पोर्ट है और एक कॉम्बो ऑडियो जैक दिया हुआ है।
ये देखिए जो कीबोर्ड है इसे इस प्रकार से प्लेस किया हुआ है और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये power button as well as fingerprint sensor की तरह काम करता है। ट्रैक पैड का साइज़ काफ़ी बड़ा है और ये मल्टी टच जेस्चर्स सपोर्ट करता है। Scissor mechanism कीबोर्ड्स है, one point five M M की ट्रैवल डिस्टेंस है। आपको ये बहुत ही कंफर्टेबल टाइपिंग एक्सपीरियंस देने वाला है और ख़ास करके ये जो एरिया आप देख रहे हैं यहाँ पर काफ़ी एम्प्टी स्पेस दिया हुआ है, तो आपका जो हाथ है उसे आप यहाँ पर रेस्ट कर सकते हैं। ये बैकलिट कीबोर्ड्स हैं और तीन इंटेंसिटी ऑप्शंस अवेलेबल है। ये देखिए, अगर आप चाहें तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं, जो बैकलाइट है कीज़ का उसे। इसका डिस्प्ले जो है ये यूनिक टाइप का है, इसलिए क्योंकि इस पर three point two K resolution दिया हुआ है, two five six zero by one six double zero. ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का I P S anti glare display है। सिक्सटीन is to ten का गोल्डन एस्पेक्ट रेशियो के साथ में आता है। डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। वैसे ये ninety hertz refresh rate support करता है। T U V Rheinland low blue light certification के साथ में आता है और इसमें डी सी डिमिंग टेक्नोलॉजी का भी उपयोग किया गया है, जो कि ऑटोमेटिकली जो बैकलाइट है उसे डिम करता है और ये बिना फ्लिकरिंग के होता है। इन जनरल आपको बहुत ही बढ़िया व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। ये WiFi six, Bluetooth five point one support करता है। टू what के दो स्पीकर्स दिया हुआ है, बिल्ट इन माइक्रोफोन है, D T S audio support करता है। Windows ten home edition run कर रहा है आउट ऑफ the box और M S Office home and student two thousand nineteen इसके साथ में दिया हुआ है। चलिए इसका परफॉर्मेंस चेक करते हैं। इसमें Intel Core i five eleventh generation processor का उपयोग किया गया है और साथ में Intel Iris X E G P U का उपयोग किया गया है। यह है P C Mark ten score four thousand four hundred and forty one, जो कि काफ़ी अच्छा है। और जो video editing स्कोर अगर आप देखें तो वो भी काफ़ी अच्छा है, four thousand four hundred and eighty four. अब ज़्यादा करके जो लैपटॉप्स हैं जो कि इस स्पेसिफिकेशंस के साथ में आते हैं, आई फाइव और इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स, इनका जो स्कोर है आपको ऑलमोस्ट इस लेवल का ही मिलने वाला है, तो ये काफ़ी अच्छा है। वैसे जो notebook है ये आपको दो ऑप्शंस में मिल सकता है, एट जी बी या फिर आप सिक्सटीन जी बी रैम के लिए जा सकते हैं। और जो इंटरनल स्टोरेज स्पेस है वो five hundred and twelve G B का है, N V M E S S D. और ये देखिए, ये जो रीड स्पीड है काफ़ी बढ़िया दिखा रहा है, two thousand three hundred and sixty eight के आसपास, जो कि काफ़ी अच्छा है। और five hundred and twelve G B का जो स्पेस है मुझे लगता है कि मोर देन सफिशेंट है। अब इस laptop में built in seven twenty P camera भी दिया हुआ है, जो कि अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में। तो ये देखिए जो डिस्क रीड और राइट स्पीड है ये काफ़ी अच्छा है। चलिए अब चेक करते हैं कि जो laptop है ये गेम्स खेल पाता है या नहीं। वैसे मैं इस पर pubg गेम जो है वो खेलने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए इसमें डेडिकेटेड जी पी यू नहीं दिया हुआ है, इसमें Intel Iris X E G P U का उपयोग किया गया है। ये देखिए मैं ट्रेनिंग मोड में हूँ और ये जो pubg गेम है इस पर चल तो रहा है, लेकिन ये जो laptop है ये gaming यूज़ के लिए नहीं बना हुआ है। इसमें डेडिकेटेड जी पी यू नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये पावरफुल है, इतना पावरफुल है कि इस पर आप इस प्रकार के जो गेम्स हैं ये खेल पाएंगे। मैं आपको फिर से बता दूं कि ये जो laptop है ये gaming यूज़ के लिए नहीं बना हुआ है, लेकिन ये काफ़ी पावरफुल है। आप इस प्रकार के गेम्स कुछ हद तक इस laptop पर खेल पाएंगे।
इसमें जो बिल्ट इन बैटरी है ये आपको तकरीबन ट्वेल्व आवर्स का यूसेज टाइम दे सकता है। इनफैक्ट वन डे ये आसानी से लास्ट कर लेगा। और जो सिक्सटी फाइव what का चार्जर दिया हुआ है उससे आप इस laptop को तकरीबन फिफ्टी परसेंट तक चार्ज कर पाएंगे, ज़ीरो टू फिफ्टी परसेंट तकरीबन फोर्टी फाइव मिनट्स के आसपास में। ये जो laptop है इसका जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। इसमें Intel core i five eleventh generation processor का उपयोग किया गया है। और ज़्यादा करके जब कभी कोई लोग मुझसे पूछते हैं कि कौन सा laptop ख़रीदना चाहिए तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि minimum at least Intel core i five के लिए जाइए, तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन अगर आप Intel core i seven afford कर सकते हैं तो बेहतर होगा कि आप उसके लिए जाइए। देखिए, जितना पावरफुल laptop आप खरीदेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा, लॉन्ग रन के लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो ये जो laptop है, जैसा कि आपने देखा, गेम्स तो खेल सकता है, लेकिन ये gaming यूज़ के लिए नहीं बना हुआ है। Students के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है और work from home के लिए भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। ये laptop इतना पावरफुल है कि आप इस पर फोर के video editing कर पाएंगे। तो अगर आप कंटेंट क्रिएट करते हैं तो उसके लिए भी ये जो laptop है बढ़िया रहेगा। तो ये जो Mi notebook ultra है ये आई फाइव ऑप्शन में अवेलेबल है और आई सेवन ऑप्शन में भी अवेलेबल है। आई फाइव में आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, एट जी बी रैम या फिर सिक्सटीन जी बी रैम। ये सिक्सटीन जी बी रैम है। जो एट जी बी रैम वाला वेरिएंट है उसका प्राइसिंग शुरू होता है fifty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees से। वैसे इसका जो प्राइसिंग है वो क्या है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसके बारे में लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।